Hello friends, मैं गणेश देवांगन अपने YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मैं आज अपने इस video में 38 इंच फोर डॉट ब्लाउज यानी कि सादा ब्लाउज की कटिंग कैसे करते हैं वो पूरी डिटेल से आप लोगों को बताऊंगा। आप मेरी video को पूरा देखिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि मेरी लेटेस्ट video की अपडेट आप तक मिलती रहे। फ्रेंड, तो चलिए पहले हम नाप को समझ लेते हैं। इसकी लंबाई इसकी चौदह इंच, शोल्डर है इसका साढ़े दस इंच, सीना है अड़तीस इंच, कमर है तीस इंच और सामने गला है छः इंच और पीछे गला है दस इंच। फ्रेंड्स, इसमें मैं आस्तीन का नाप कटिंग नहीं बता रहा हूँ क्योंकि video हमारा थोड़ा लंबा हो जाता है। आस्तीन का नाप और आस्तीन की कटिंग कैसे करते हैं मैं उसका एक अलग से video बनाया हूँ, मैं उसके ऊपर आई बटन में शो कर रहा हूँ, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले हम कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले सादा ब्लाउज यानी कि फोर डॉट ब्लाउज की कटिंग कर रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, इसमें मैं सबसे पहले पीछे पल्ला काटूंगा। आप ध्यान रखेंगे, आप बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से इस पैटर्न से आप कटिंग करना सीख जाएंगे और इस कटिंग में फिटिंग भी आपको बहुत ही परफेक्ट मिलेगी। तो ध्यान रखेंगे, हम जो कटिंग कर रहे हैं वो पीछे पल्ला है पहले। तो फ्रेंड्स, चौदह इंच हमारी लंबाई है, तो हम इसको पंद्रह इंच में यानी कि एक इंच हम इसका मार्जिन बढ़ा देंगे। एक इंच हमारा इसलिए रहेगा क्योंकि नीचे हमारा पाव इंच दबता है और ऊपर हमारा पौन इंच, इस बात का ध्यान रखेंगे। कई बार फ्रेंड्स क्या होता है, हम ऊपर आधा इंच दबा देते हैं जिससे कि हमारा शोल्डर भी उतर सकता है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो सिलते वक्त हमेशा आप ऊपर की यानी कि शोल्डर की तरफ हमेशा पौन इंच दबाएं। ध्यान रखिए, पौन इंच मैं बार बार मेंशन कर रहा हूँ आपको, जिससे कि आपका शोल्डर उतरने का कुछ प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। मतलब पौन इंच फ्रेंड्स, ये देखिए, ये पौन इंच यानी कि पाव इंच कम एक, उसको हम बोलते हैं पौन इंच। तो फ्रेंड्स, अब आते हैं हम शोल्डर में। तो शोल्डर हमारा है साढ़े दस इंच, तो साढ़े दस इंच का हाफ होगा हमारा फ्रेंड्स सवा पाँच इंच। तो एक सवा पाँच में निशान यहाँ लगा लेंगे और एक सवा पाँच इंच में हम निशान थोड़ा इस साइड करके ऐसा लगा लेंगे। अब इसको स्केल की सहायता से आप इसको मिला लीजिए। फ्रेंड्स, हमेशा स्केल से ही सीधी लकीर खींचे, टेप से नहीं, क्योंकि मैं बता चुका हूँ पहले भी, क्योंकि ज़रा भी लाइनिंग हमारी आगे पीछे होती है तो ब्लाउज की फिटिंग हमारी बिगड़ सकती है। अब आते हैं फ्रेंड्स हम आर्म होल में। तो फ्रेंड्स, इसका हम आर्म होल रखेंगे साढ़े पाँच इंच, ये साढ़े पाँच इंच और एक साढ़े पाँच इंच में हम निशान आगे ऐसा लगा लेंगे। इसको भी हम स्केल से ऐसा मार्क कर लेंगे, यानी कि सीधा लकीर खींच लेंगे। ये फ्रेंड्स ऐसा। अब चूंकि सीना हमारा है अड़तीस इंच, तो अड़तीस इंच का एक चौथाई होगा साढ़े नौ इंच। ये देखिए, साढ़े नौ इंच में मैं निशान लगा रहा हूँ यहाँ पर।
और डेढ़ इंच मार्जिन, ये डेढ़ इंच मार्जिन। और वैसी कमर में, तो कमर हमारा है तीस इंच, तो फ्रेंड्स तीस इंच का एक चौथाई होगा हमारा साढ़े सात इंच, और एक इंच जो पीछे पल्ले में यहाँ डॉट पड़ता है फ्रेंड्स उसके लिए मार्जिन, और डेढ़ इंच का मार्जिन, ये डेढ़ इंच का मार्जिन, डेढ़ इंच का मार्जिन हमने ऊपर भी दिया हुआ है क्योंकि मार्जिन हमेशा इक्वल रहनी चाहिए। तो फ्रेंड्स इसको हम ऐसा सीधा कर लेते हैं, ये फ्रेंड्स हमारा। अब उसके बाद फ्रेंड्स उसका क्या करना है, तो फ्रेंड्स हमको आर्म होल कटिंग करने के लिए हमको ये ऐसा स्केल तिरछा लेके अंदर की ओर आधा इंच हम ऐसा तिरछी लकीर खींच लेंगे। तो फ्रेंड्स मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर हम तिरछा लकीर इसलिए खींचते हैं क्योंकि इसका कर्व यहाँ से अच्छे से आ सके और यहाँ पर सलवट ना आए, इसकी वजह से हम इसको अंदर की ओर लेके कटिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स फिर उसके बाद आर्म होल कटिंग करने के लिए हम यहाँ पर से कॉर्नर से, इस कॉर्नर से एक इंच में निशान लगाएंगे, ये एक इंच। उसके बाद हम इसको ऐसे यहाँ से हाफ कर्व लेते हुए इसको लाके ये ऐसे इसको मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमको इसके पहले लाके मिलाना है, लास्ट में नहीं मिलाना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स ये हमारा सामने पल्ले की गहराई है। उसके बाद हम आते हैं बैक पोर्शन में। तो बैक पोर्शन के लिए फ्रेंड्स हमको यहाँ से डेढ़ इंच में, ये डेढ़ इंच में, अब इसको भी हम थोड़ा ऊपर से ऐसा मार्क करते हुए इसको मिला के हमको फ्रेंड्स इसको लास्ट में ला के मिलाना है। इस बात का आप ध्यान रखेंगे, हमको लास्ट में ला के मिलाना है। और फ्रेंड्स इसको मैं इसको ये देखिए मैंने मिला लिया इसको, ये देखिए। अब आते हैं फ्रेंड्स हम गले में। तो गले का फैलाव हमको रखना है अड़तीस इंच सीना है, तो हम इसको रखेंगे ढाई इंच में, ये ढाई इंच में, और एक ढाई इंच में हम यहाँ निशान ऐसा कर लेंगे। अब इसको स्केल से हम इसको सीधा खींच लेंगे, ये ऐसे। अब चूँकि हमारा गला है दस इंच, तो हम इसको साढ़े दस इंच में मार्क कर लेंगे। अब यहाँ से हम इसको मैं गोल काट रहा हूँ, आप चाहे तो इसको अपने हिसाब से, अपने चॉइस के हिसाब से गला आप कट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसको कट कर लेते हैं। क्योंकि ये हमारा पीछे पल्ला है तो पहले इसको हम काट के निकाल लेंगे, उसके बाद हम इसको रख के ही सामने पल्ला कटिंग करेंगे।
अब फ्रेंड्स हमको क्या करना है, अब हमको सामने पल्ला कटिंग करने के लिए हमको सबसे पहले तो हम यहाँ से हुक और आई के लिए आधा इंच का मार्जिन ऐसा निशान लगा लेंगे। ये मार्जिन हमने निशान लगा लिया। उसके बाद फ्रेंड्स हमको नीचे से यहाँ से एक इंच में एक और निशान लगा लेना है। ये फ्रेंड्स मैंने एक इंच में निशान लगा लिया है। उसके बाद हमने जो बैक पोर्शन काटा था उसको इसमें रख के इसको एज इट इज़ जैसे हमने इसको काटा है वैसे ही इसको अब हम ऐसा मार्क कर लेंगे। जैसा हमने मतलब इसको हम साधारण शब्दों में बोलें तो इसको यहाँ पर कॉपी कर लेंगे, यानी कि छाप लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने मार्क कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स हमको इस साइड से यहाँ से भी एक इंच बढ़ा लेना है, इस साइड से भी और इस साइड से भी। ये हमने एक इंच बढ़ा लिया और इसको भी हम स्केल से ऐसा सीधा कर लेते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको कोई video में कुछ कंफ्यूजन होता है तो आप इस video को रिवाइंड करके देख सकते हैं या मुझसे व्हाट्सअप में या मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से हम आर्म होल काट लेते हैं। आधा इंच ऐसा निकाल लगा, लगा लेंगे निशान, क्योंकि हमने आधा इंच सामने निशान लगाया था। ये देखिए। और फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखेंगे कि ये जो है निशान, इसको हम यहाँ से आधा इंच ऊपर कर लेंगे, ये ऐसे। वो आधा इंच इसलिए ऊपर करेंगे फ्रेंड्स, मैंने ये और ये मार्जिन इसलिए बढ़ाया हुआ है क्योंकि हमारा चार डॉट ब्लाउज बन रहा है, तो ये हमारा डॉट पड़ने के बाद एडजस्ट हो सके। मतलब फ्रेंड्स मैं जितनी भी इसमें कटिंग कर रहा हूँ इसमें डायरेक्ट मार्जिन सब ऐड करके कर रहा हूँ। आपको कपड़े में काटते वक्त कोई भी आपको मार्जिन एक्स्ट्रा लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट इसको कपड़े में रख के कटिंग कर सकते हैं। अब आते हैं फ्रेंड्स हम गले में, तो गले का अपन ढाई इंच डिफरेंस है हमारा, यहाँ भी ढाई इंच ऐसा। अब इसको हम स्केल से सीधा खींच लेंगे, ये ऐसा। हमारा सामने गला छः इंच है, तो ये हमने छः इंच में यानी कि साढ़े छः इंच में निशान इसको गोल कर लिया हूँ। आप चाहे तो अपने पसंद के अनुरूप गला रख सकते हैं। अब फ्रेंड्स डॉट मारना है, तो डॉट मारने का सबसे आसान और इजी तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हमारा अड़तीस इंच का ब्लाउज है तो हम ऊपर में ऐसा टेप रख के यहाँ पर 11 इंच में ऐसा एक निशान लगा लेंगे। और फ्रेंड्स इस साइड इस साइड हमको यहाँ पर लगाना है, जहाँ पर हमने हुकाई का मार्जिन लिया था वहाँ पर ऐसा टेप रख के चार इंच में, ध्यान रखेंगे आप चार इंच में। तो ये हमारा मेन डॉट पॉइंट बन गया है। और वैसे ही हम यहाँ पर भी इसको चार इंच में एक निशान ऐसा लगा लेंगे। ये हमारा मेन डॉट पॉइंट है। तो फ्रेंड्स इसको हम कितना दबाव रखें, तो फ्रेंड्स इसका हम टोटल मार्जिन रखेंगे डेढ़ इंच, मतलब पौन इंच इस साइड और पौन इंच इस साइड, मतलब ये देखिए ये हमारा डेढ़ इंच है। तो इसको भी हम स्केल से अब ऐसा मिला लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा, ये फ्रेंड्स हम हमारा ऐसे सिलाई में दबेगा। देखिए मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से बता रहा हूँ, फिर भी आपको समझ ना आए तो आप वीडियो को रिवाइंड करके दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा मेन डॉट पॉइंट है। उसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर से, जहाँ पर हमने चार इंच नापा था, उसी से हमको एक इंच इस साइड, मतलब यहाँ पर, यहाँ से एक इंच डिफरेंस करके, और वो भी आधा इंच करीब ऊपर हमको एक और निशान ऐसा लगा लेना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से मैंने एक इंच लिया है। अब इसको भी हम यहाँ पर सीधा स्केल से ऐसा मिला लेंगे। ये फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर भी देखिए, यहाँ से हमको ऐसा दो इंच में, वो भी हमारा आधा इंच ऊपर, इस लकीर से, इस डॉट से ये डॉट आधा इंच ऊपर होना चाहिए और ये भी आधा इंच, यहाँ पर से हम इसको नापे हैं दो इंच। ये देखिए ये भी हमारा मेन पफ बनाने के लिए फ्रेंड्स ये डॉट पड़ रहा है। ये देखिए ये ऐसे, ये हमारा इस साइड का जो रहेगा फ्रेंड्स, इसको हम ज़्यादा दबाव नहीं रखेंगे, इतना ही दबाव रखेंगे। वैसे ही हम इधर भी ये दबाव हमारा आधा इंच का रहेगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ये हो गया। अब आते हैं एक डॉट और पे। तो फ्रेंड्स हमने आर्म होल यहाँ पर नापा था साढ़े पाँच इंच में, तो ये साढ़े पाँच इंच हमारा यहाँ पर इसका सेंटर, और यहाँ पर से हम इसको भी दो इंच में लेंगे, ये ये दो इंच में, और ये भी हमारा यहाँ पर मेन डॉट आ गया। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से आपको बता रहा हूँ, आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मेन डॉट का निशान कम्प्लीटली बन गया है। अब चलिए हम इसको कट कर लेते हैं।
सामने पल्ला कट के रेडी हो गया है। अब देखिए हम इसको पीछे पल्ले के साथ में रख के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आर्म होल भी परफेक्ट इसी के साथ में आया हुआ है। ये वाला पोर्शन हमारा इसलिए बाहर निकला हुआ है फ्रेंड्स क्योंकि जब मैं इसको डॉट मारूंगा यहाँ पर तो ये वाला जो है पोर्शन ये हमारा ऑटोमेटिक यहाँ पर आके फिट हो जाएगा, मतलब बराबर हो जाएगा। और जो हमने नीचे जो हमने एक इंच मार्जिन बढ़ाया हुआ था वो ये सब डॉटों में डॉट पड़ने के बाद ये ऑटोमेटिक हमारा पीछे पल्ले के अकॉर्डिंग हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो कैसी लगी? उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे व्हाट्सअप नंबर पे या कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद।